हेलो गाईज आप सब कैसे हो और गड़ी में बद चुके हैं साड़े दस तो अभी उठे हैं चाय बना के पी है और ये मेरे बच्चे तो अभी तक सोय हुए है क्योंकि संडे है तो छुटती है तो भार सर्दी है काम भी क्या है तो ये विचारे सोय हुए है है तो हम बनाएंगे आज बाजरे की रूटी और कड़ी तो कड़ी की रेसिपी त्यार करते हैं और बाद में ये उड़ जाएगे चाय बना ली है तो अभी इनको उठा उठा के चाय पिला दूंगी क्योंकि बासी चाय अच्छी नहीं हो ती शेयत के लिए बाकि खाली चाय त चाय नहीं देती उनको क्योंकि नुकसान करती है जद्धा चाय आउत तो चलो इनको चायदे देते हैर 10 मेर और कड़ी की तयार है कर लेकल देखिए से इस लड़ाइज लड़ाई हो गई पड़ोसी ने क्योंकि ये गाय को कचरा यां डालता है और गाय लड़ती लड़ती ह तो इनकी मोटरशाइकल टूट गई तुसले लड़ाइं कर रहे हैं कि यहां क्यू डालते हो खुतों को और गाय को चारा डालता है तो गुते भी यहां पर नो जैसे जतें मोटरशाइकल यह सब के साथ वुशते हैं कोई भी निकलता है तो उसको खाने को दोड़ते हैं तो इस बंदे की गलती है भी इसकी बहुत ज़्यदा डालता है और गाय को गाय को चारा भी डालता है तो यह गाइस मैंने बाजरे की रोटी और कड़ी बना दी है और बच्चों के लिए मैंने डाल दी है और मैं अभी ओर बना रही हूँ गर्मा गरम खाते रहे हैं और मैं गर्मा गरम बनाती रहोगी और गाइस मैंने नहया दोई कंली है उसके बार मैं खड़ा बना के इंको ख शुक है तो मैं बढ़ा रही हो चाहे कि डिखाते हूं गाइस मैं कल पर्सु अपीस गई थी तब मेरा पैर मुड़ गया था तो पूरा पैर प्पशान आता है ना तो वह द्रढ़ होता है पूरा बजन टकता है na प्यार का ऐश देखा लागल चलते हैं तो ज्यादा कंगल है और सुबे सुबे भी ज्यादा धक्रण बंच बता Neben a के लिए नहीं आगे तो सोचती हूं आज दिखाऊं कर देखते हैं तो देखिए गाइस जाए उबलके हो गई है तैयार वर बड़ा बड़ा देखने गया है मेड़ा और छोटे फड़ी खाके और यांग विश गया है रजाई में देखो नाटक कर रहा है सोने का यह सोया नहीं है गाइस और आज अरा हमसे यह गंटे तक बात्रूम में गुसावा था रहा हमसे नाकी आया है आज तो दिखा इधर कर तेरी आखे इधर कर पता नहीं गाइस क्या हो रहा है इसकी आख में आज एक यह आख सुझी हुई है कुछ दिन पहले एक यह सुझी हुई थी पता नहीं कैसे क्या हो र रख दिया है और देखा राम से टीवी देख रहा है तो चलिए गाइस चाय लेके आते हैं तो फ्रीज तो खुलाई छोड़ दिया मैंने दूद लेके तो गाइस मैंने अब ही दो दिये हैं यह इते सारे बरतन इतना ठंडा ठंडा पानी है तो अब फेर से मैं चाहे बनाऊंगी क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा है तो ठंड लग रही है तो गाइस यह देखे इते सारे उपर कपड़े दोए हैं मैंने कंतो की थी सारे गर की करता भी नहीं है पर साथ दिन में एक दिन में जरूर करती हूं दूलमी टीत नी उड़ती नहीं है ठंड के कान ने रोड तो भीगी रहती है तो कल मैंने पूरे गर्भी साफ सफाई की आज मैंने बहुत सारे कपड़े दोए और आगे से अंगन भी दोया स्कूति वगेरा तो कल भी मैंने शीर दोया राज भी मैंने शीर दोया कल ऐसे शीर दोया था राज मेंदी लगाई तो वैसे शीर दोया क्योंकि कल टाइम नहीं मिलेगा सुबह सुबह उपी जाना होगा जल्दी से जल्दी तो सुबह सुबह टाइम मिलता नहीं है किते सारे कपड़े सुख पहा के रखे हैं मैंने यह देखिए नीचे तक लटक रहे हैं और इधर और इधर जुराब जुते सब और यह देखेगा इसे एक दम से साफ सुथरा करके रखती हूं जई उपर हो जई नीचे साफ सफाई भी ना गुजारान नहीं आपता है तो चलिए कपड़े दिये मैंने सुखा जब चलते हैं अब आज प्यार में दर्द है कल दोक्टर को दिखाएंगे क्या हुआ है क्या नहीं पर की कर देती हूं नाइट में जग गए तो चलिए अभी यह दो रजाय मगुशिय होए हैं दोनु बच्चे चाय बना देती हूं अगर खुली है तो अभी स्किट लेके आएंगे अगर खुली नहीं होगी तो बापिस्की से भी पता चल जाएगा खुली है तो अगरे बापरे बहुत ठंड़ा है भार मुसम अगर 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 पता नहीं गाई साब के जाके पता चलीगा खुला है कि नहीं खुला है ली लग रही है चलो ये वाली तो बंद है ये तो काफी दिनों से बंद कर रखी है एक आगे है वो खुली है चला है नहीं जत्ता प्यार से तो बाइस अगरा जासे कोई रहता है नहीं है संसान पड़ा है तो ये दुकान कुली है जब गाइस दुकान खुली थी और हमने ले ली तीन बिस्कीट अभी चाय बना लेंगे और बिस्कीट भी खा लेंगे तो इत्ती ठंड है बहुत जादा मैं तो दो दिन से आज निकली हूं इस टेम छुट्टी होती है तो निकलते ही नहीं है क्योंकि लेट उठते हैं फिर घर का चाय और बच्चे भी चाय बिस्कीट खा रहे हैं तो पता है गाइस रात के बच गई है नो और रात के बच गई नो फिर हम अभी चाय पी रहे हैं दुवारा से बनाई है तो पता है गाइस साथ बचे हमारे गव में तो खाना पीना खा के और नो बचे तक तो हादी रात हो हो चुकी होती है गाऊं की था überना गोμαकर अगर अगर अबTHचे इस धोच्यक्ति पाच यह खाणा प हैं बढ़तकर 16 लाइन के लिए और अब अगे मेशने होग में वी और चाय पढ़े व्या betting कांइड पराव गाओं सो olًब शॉजा थी आठ साड़े आठ बजे तक मेरे को नींद आ जाती थी, क्योंकि रजाई में गुशते थे, मुबाइल टीवी चलाते नहीं थे, तो गरम होई रजाई और पटक देनी सी नींद आ जाती थी, तो इसलिए वो रात को जल्दी सोते हैं, और सुबह जल्दी उर जाते हैं, और आगे, शेर भी करें, तो आप सोचते होगे, घर में तो यह कैसे रहती है, तो गईस मैं लपी स्टिक लगाती नहीं हूं, घर पे, कहीं भार जाना होता है, तो हम लगाते हैं, तो घर पे हम ऐसे ही, ना लिए, बस कुछ नी किया, तेल लगा लिए, ना लिए, बस